କେନ୍ଦ୍ର ମତ୍ସ୍ୟ ଓ ପଶୁସମ୍ପଦ ବିକାଶ ରାଷ୍ଟ୍ରମନ୍ତ୍ରୀ ଡକ୍ଟର ସଞ୍ଜୀବ ବାଲ୍ୟାନ ଆଜି ଆମ ସହିତ ଅଛନ୍ତି। ଅଧିକ କଥା ହେବା। बाल्यान जी, स्वागत है। पहले आपके डिपार्टमेंट के योजना के बारे में जानेंगे। मोदी वन और टू, इंडिया वन और टू में ज़्यादातर कौन सा योजना सफल रहा है और टू में कौन सा योजना को लोगों ने ज़्यादा पसंद किया है?
देखिए, 2014 में जब मोदी जी ने देश का नेतृत्व संभाला तो मेरे याद है मैं कृषि राज्य मंत्री था और ये जो मंत्रालय है AnimalHusbandry डेयरी फिशरी, ये कृषि मंत्रालय का एक पार्ट होता था। और 2014 में हमारे मंत्रालय का बजट जो एग्रीकल्चर और AnimalHusbandry सब कुछ मिलाकर था वो करीब बाईस हज़ार करोड़ रुपए था। और आज अगर मैं बात करूं 2019 में मंत्रालय अलग बना, AnimalHusbandry डेयरी और फिशरी। 2014 से 19 के बीच में हमारा मुख्य रूप से AnimalHusbandry में हम दो योजनाएं लेकर आए। राष्ट्रीय गोकुल मिशन, उसका एक सोच थी कि, और दूसरा मत्स्य पालन के लिए हम लेकर आए ब्लू रिवोल्यूशन। प्रधानमंत्री ने पहली बार शब्द दिया कि ब्लू इकोनॉमी, उससे पहले कभी मत्स्य पालन पे फिशरी पे इतना एम्फेसिस पूरे कंट्री में नहीं रहा, लेकिन प्रधानमंत्री की सोच थी कि एक गरीब जो मछुआरा है उससे जुड़ा हुआ है और बहुत से एंटरप्रेन्योर्स में आ सकते हैं। राष्ट्रीय गोकुल मिशन की कल्पना इसलिए की गई कि आज़ादी के बाद हमारा फोकस रहा कि जो हमारी इंडिजिनस ब्रीड थी, जो देसी गाय कह सकते हैं या ब्रीड्स कह सकते हैं, उनकी तरफ से कहीं ना कहीं हमारा फोकस हटा और हम क्रॉस ब्रीडिंग की तरफ चले गए। क्रॉस ब्रीडिंग में जाते रहे और एक ऐसा आ गया कि जो हमारी इंडिजिनस ब्रीड थी वो समाप्ति की ओर थी करीब करीब। तो उसको ध्यान में रखते हुए हम राष्ट्रीय गोकुल मिशन लेकर आए और एक तरह से भारत सरकार का जो ध्यान था वो क्रॉस ब्रीडिंग से हटकर इंडिजिनस ब्रीड की तरफ आया। और मैं ये कह सकता हूँ कि पिछले आठ सालों में जो इंडिजिनस, इंडिजिनस ब्रीड जिनके बारे में कोई सोचता नहीं था, चाहे वो गिर है, चाहे वो साहिवाल है, चाहे वो राठी है या और बहुत सी इंडिजिनस ब्रीड्स हैं, उन पर हमने काम शुरू किया। और आज आप देखेंगे तो 2011 के सेंसस से 2019 के सेंसस में लगातार इंडिजिनस ब्रीड की संख्या बढ़ती घटती चली गई। और आज स्थिति है कि दोबारा हम इंडिजिनस ब्रीड की तरफ ध्यान देकर उनको ऊपर उठा रहे हैं। ब्लू रिवोल्यूशन का इतना बड़ा इम्पैक्ट आया कि देश में किसी भी सेक्टर की इतनी ग्रोथ रेट नहीं रही जितनी फिशरी सेक्टर की रही है। आप कह सकते हैं करीब लगातार पिछले आठ सालों से हम सेवन टू नाइन परसेंट के बीच में टेन परसेंट तक हम ग्रोथ रेट पर गए हैं। तो 2019 तक हमारी दो योजनाएं मुख्य तौर पर चली। 2019 में नई सरकार बनने के बाद प्रधानमंत्री जी ने AnimalHusbandry डेयरी और फिशरी को अलग मंत्रालय किया। तो जो बाईस हज़ार करोड़ से 2014 में हम चले थे, आज एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री का अपने आप में बजट करीब मेरे विचार से एक लाख बत्तीस हज़ार करोड़ रुपए बजट है, जो बाईस हज़ार करोड़ दोनों का मंत्रालय का मिला था। आज मेरे मंत्रालय का भी AnimalHusbandry डेयरी और फिशरी आप कह सकते हैं कि बजट ही करीब आठ हज़ार करोड़ के करीब बजट है। और उसके अलावा जो आत्मनिर्भर भारत में हम कई स्कीम लेकर आए वो इससे अलग है। AnimalHusbandry इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट फंड हो या डेयरी इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट फंड हो या फिशरी डेवलपमेंट फंड हो, ये फंड अलग है जो एंटरप्रेन्योर्स के लिए या डेयरी कोऑपरेटिव्स के लिए या फिशरी के बड़े सेक्टर के लिए हार्बर बनाने के लिए प्रधानमंत्री ने दिया। तो आप समझ सकते हैं कि शायद ही इस देश में बाईस हज़ार करोड़ से आज हम दोनों मंत्रालय का बजट अगर मिलाएंगे तो फंड्स को मिलाएंगे तो डेढ़ लाख करोड़ के करीब हम पहुंचते हैं। तो आठ साल में बाईस हज़ार करोड़ से और डेढ़ लाख करोड़ की जर्नी ये दिखाती है कि इस सरकार का फोकस एग्रीकल्चर या AnimalHusbandry या फिशरी पर कितना बड़ा रहा होगा। सर, इस बार की 2019 से के बाद हमने लगातार अपने जो फोकस वो चेंज किया है AnimalHusbandry सेक्टर में विशेष रूप से। हमने पूरे देश में पहले केंद्र सरकार मात्र मदद करती थी वैक्सीनेशन में, वो भी सिर्फ एफएमडी वैक्सीनेशन में। आज केंद्र सरकार ने वो मदद करती थी, पूरा नहीं करते थे। आज भारत सरकार की तरफ से साढ़े तेरह हज़ार करोड़ की एक ही योजना है जो एफएमडी और ब्रूसेलोसिस वैक्सीनेशन के लिए, और ये भारत सरकार का हंड्रेड परसेंट भारत सरकार का, इसमें प्रदेश सरकार को कोई भागीदारी नहीं है। उसके बाद हम पिगरी के लिए स्वाइन फीवर की वैक्सीन लाए, वो भी भारत सरकार अपनी तरफ से लगातार कर रही है। गोट और शीप के लिए हम पीपीआर लेके आए। तो एक तरह से कह सकते हैं जितनी भी वैक्सीनेशन है जो AnimalHusbandry सेक्टर की है वो सारी की सारी एक तरह से केंद्र सरकार ने आज अपने हाथ में है। केंद्र सरकार अपने द्वारा उस बात को इम्प्लीमेंट कर रही है। ट्रीटमेंट नहीं मिल पाता था किसानों को, चूँकि ह्यूमन की तरह एनिमल्स को हम नहीं लेके जा सकते हॉस्पिटल तक, तो हॉस्पिटल दूर दूर तक है वेटनरी हॉस्पिटल, कोई दस किलोमीटर पड़ेगा, कोई पंद्रह किलोमीटर पड़ेगा। उसके लिए हमने मोबाइल वेटनरी क्लिनिक लेकर आए और पूरे कंट्री में इस साल हमने पिछले साल एक साल के अंदर अंदर करीब साढ़े चार हज़ार मोबाइल वेटनरी क्लिनिक देने का प्रयास किया है करीब करीब हर ब्लॉक में। ये तो शुरुआत है, आप कह सकते हैं शुरुआत है, तो आगे कहाँ जाएंगे। इसी तरह से फिशरी में जो पिछली सरकार में हमारा ब्लू रिवोल्यूशन था, इस बार हम प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना लेकर आए हैं और ये भी करीब बीस हज़ार करोड़ की एक योजना है जो इस बार है। तो आप कह सकते हैं जिस मंत्रालय को कभी कोई पूछता नहीं था और जो किसान के और गरीब किसान के बिल्कुल नज़दीक आप कह सकते हैं।
मंत्रालय अलग होने के बाद दो मेजर स्कीम है आपका।
जी देखिए, मंत्रालय अलग होने के बाद हम वैक्सीनेशन, टोटली वैक्सीनेशन हम लोगों ने अपने हाथ में लिया, मोबाइल वेटनरी क्लिनिक हम लेकर आए, फिशरी के लिए हम प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना लेकर आए और राष्ट्रीय गोकुल मिशन जो पहले से था वो स्कीम भी हमने शुरू की है।
तो 2020 में बिहार इलेक्शन के पहले जो घोषित हुआ था प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना 20,000 करोड़ का, इसमें क्या है? ई गोपाल ई एक आप था,
ई गोपाल ऐप तो एक पूरा का पूरा हमारे, हमने बहुत से, जैसे आप आधार कार्ड कह सकते हैं कि हम पूरे देश में सबके पास आधार कार्ड है, हमने पहली बार जो टोटल लाइव स्टॉक है देश में उसको भी एक यूनिक आइडेंटिफिकेशन नंबर देने का प्रयास किया है और आज करीब आप कह सकते हैं कि 20 करोड़ से ज़्यादा एनिमल्स को हम टैगिंग कर चुके हैं।
मैपिंग हो गया डाटाबेस या मैपिंग?
बीस, बीस करोड़ से ज़्यादा एनिमल्स की टैगिंग हम कर चुके हैं जिनका यूनिक आइडेंटिफिकेशन नंबर हमारे पास है और आप भी देख सकते हैं इंटरनेट पर कभी भी, और उससे ये भी देख सकते हैं कौन सा एनिमल किस ब्रीड का है या उसकी पेडिग्री क्या थी।
हम्म।
धीरे धीरे ये पूरा का पूरा सेटअप और सिस्टम जिसमें टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कभी किसी ने सोचा नहीं AnimalHusbandry सेक्टर में टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल होगा। आज हम आईवीएफ की बात करते हैं, इन विट्रो फर्टिलाइजेशन, जो ह्यूमन में बात करते थे वो आज हम एनिमल्स में। हमने पूरे देश में करीब करीब हर प्रदेश को एक आईवीएफ लैब दी है, इन विट्रो फर्टिलाइजेशन लैब दी है। हम देश में पशुओं की समस्या है कि जो मेल पैदा होते थे गाय में विशेष रूप से वो आ जाएंगे, उसके लिए हम सेक्स सीमन टेक्नोलॉजी लेकर आए। आप कह सकते हैं कि दुनिया के जो विकसित कंट्रीज़ हैं, जो उनमें टेक्नोलॉजी एनिमल्स के ऊपर या AnimalHusbandry, अ, सेक्टर में और फिशरी सेक्टर में जो हम हैं, उसका इस्तेमाल आज हम हिंदुस्तान में कर रहे हैं। आज हमारा झींगे का अकेला एक्सपोर्ट पचास हज़ार करोड़ से ज़्यादा है। एक सिर्फ झींगा जो हम मछली को, अ, एक्सपोर्ट करते हैं तो पचास हज़ार करोड़ से ज़्यादा का एक्सपोर्ट है। और कई स्टेट आसपास के ऐसे आपके आसपास के, म, तेलंगाना हो, आंध्रा हो। और सबसे बड़ी बात है जो मेरी नज़रों में, म, हम Odisha में आज हैं, आर्गस का आपके चैनल के माध्यम से मैं कहना चाहूँगा, चूँकि पिछले एक साल में आपके चैनल ने जो काम किया है, मुझे लगता है Odisha के लोगों की आवाज़ बना है चैनल। तो लगातार जिस तरह के आपके माध्यम से लोगों तक ये बात जानी चाहिए कि ये बिल्कुल गरीब का जो सबसे निचले पायदान पर जो व्यक्ति है, किसान कहेंगे, और एक भूमिहीन किसान जो AnimalHusbandry और फिशरी और इस सेक्टर पर डिपेंड है, इतने रिसोर्सेज हैं आपके Odisha में,
आपने, आपने जो बोला कि बीस हज़ार एनिमल का यूनिक आइडेंटिफिकेशन नंबर अभी तक, अभी तक कर चुके हैं, लेकिन इंडिजिनस कैटल में वो शामिल है इस
हम कर चुके हैं, कर चुके हैं पूरे कर वो इंडिजिनस भी और क्रॉस ब्रेड भी। हमारे पास डाटा सारा आएगा। ये बीस हज़ार तो बीस करोड़ तो सॉरी शुरुआत है। अब आप देखिए जो हमारे पास करीब बावन करोड़, अ, टोटल पॉपुलेशन है देश में लाइव स्टॉक सेक्टर की, तो हमारा जो अगले शायद एक या डेढ़ साल के अंदर हम बावन बावन के करोड़ एनिमल्स का हम एक यूनिक आइडेंटिफिकेशन नंबर्स का पूरे देश में हर, हर एनिमल का एक नंबर होगा।
लगभग सारे एनिमल का हो जाएगा। लेकिन, लेकिन आपने बोला पहले कि इंडिजिनस कैटल फोकस में है, तो इंडिजिनस कैटल की डाटाबेस या मैपिंग करने के लिए कुछ सिर्फ कुछ प्लान है या नहीं?
जी। अब देखिए, ब-, प्लानिंग तो यही है कि इसमें इंडिजिनस और क्रॉस ब्रेड दोनों होंगे, लेकिन बदलते साथ जो हमने एक तरह से आपके जो हमारा फोकस क्रॉस ब्रेड से इंडिजिनस पाया है ल-, गोकुल मिशन के माध्यम से, जिसमें हमने हम सब प्रदेशों को हमने अलग से गोकुल ग्राम भी स्थापित किए हैं। और गोकुल ग्राम में हमने एक इंडिजिनस जो ब्रीड्स हैं, जैसे Odisha की जो ब्रीड होंगी, Odisha के गोकुल ग्राम में Odisha की सारी इंडिजिनस ब्रीड को हम प्रिजर्व करेंगे, कंजर्व करेंगे, और उनका कैसे बेहतर हो सकती हैं ब्रीड्स, उन पर काम कर रहे हैं। उसी का परिणाम है कि आठ साल में अगर आप देखेंगे, आपको भी अगर गाँव में अपने गाय पालनी होगी तो आप कहेंगे मुझे गिर गाय दिलाओ, मुझे साहिवाल। अब आप ये नहीं कहेंगे मुझे जर्सी चाहिए या मुझे होल्स्टीन फ्रीजियन चाहिए, आप कहेंगे कि मुझे तो गिर चाहिए, साहिवाल चाहिए या बफलो में मुर्रा चाहिए।
हम देख रहे थे ये जो लाइव स्टॉक सेंसस, ये इसमें Odisha की भी दो प्रजाति है, एक खरियार एक मोटू। ये पांच प्रजातियों का ये जो घट, घट रहा है तीन lakh eighty three thousand eight hundred twenty four से ये पच्चीस हज़ार हो ग-, हो गया है। इसका कारण क्या है?
देखिए, कारण यही नहीं है, Odisha की तो एक चिंताजनक और बात है कि सिर्फ आप देसी नहीं, Odisha में ओवरऑल ग्यारह से उन्नीस के बीच में जब आप लाइव स्टॉक सेंसस की बात करेंगे तो 12 प्रतिशत डिक्रीज है टोटल लाइव स्टॉक पॉपुलेशन में। ये एक बड़ी चिंता की बात है, जो डिक्रीज इतनी और देश में शायद कहीं नहीं है, और Odisha में सबसे ज़्यादा है पूरे कंट्री में।
Odisha में ज़्यादा है। तो कारण कारण क्या क्या कारण हो सकता
अगर कारण शायद यही है कि जो किसान को सुविधाएं हैं वो नहीं पहुंच पाई।
क्यों नहीं पहुंच पा रहे?
देखिए, ये प्रदेश सरकार का विषय है कि किसान तक केंद्र सरकार पॉलिसी बना सकती है। देखिए, एक स्टेट सब्जेक्ट है, AnimalHusbandry हो, डेयरी हो, फिशरी हो या एग्रीकल्चर हो, ये स्टेट सब्जेक्ट है। सेंट्रल गवर्नमेंट, हम, अ, मैं यही कहूँगा कि हम मदद करते हैं फाइनेंशियली प्रदेश सरकारों की, हम पॉलिसी बनाएंगे उनके लिए, हम उनको साइंटिफिक एडवाइस दे सकते हैं, लेकिन काम है प्रदेश सरकार को करना है।
आप कुछ सलाह देंगे?
तो शायद उतना काम नहीं हो पाया Odisha में जितना होना चाहिए था, जितना और आज आप AnimalHusbandry सेक्टर की बात करेंगे, आप हरियाणा को देखिए या पंजाब भी बहुत बेहतर है, मतलब ऐसा नहीं कुछ स्टेट बेहतर है, बेहतर आपके केरल बहुत बेहतर है, आपके, आप आंध्रा और तेलंगाना देखिए फिशरी में कहाँ, आपके पास आंध्रा और तेलंगाना से ज़्यादा वाटर रिसोर्सेज हैं। मुझे दुख है कि Odisha के पास इतने वाटर रिसोर्सेज है। ईश्वर ने, ईश्वर ने हमें बहुत अच्छी ज़मीन दी है, ऐसी ग्रीनरी और कहीं नहीं दिखाई नहीं देती देश में जैसी Odisha में।
480 किलोमीटर लंबी,
और झील, तालाब, नदियाँ, देखिए होना तो यहीं से चाहिए था।
तो ब्लू ब्लू रिवोल्यूशन यहाँ से शुरू होना है।
और आज दुर्भाग्य है कि Odisha मछली को आंध्र प्रदेश से लेकर आता है और सीड को बंगाल से लेकर आता है।
क्यों?
यही दुख की बात है, जो हमें काम करना चाहिए था शायद हम वो, हम वो काम नहीं कर पाए।
हमारे पास रिसोर्स है, 480 किलोमीटर्स लंबी कोस्ट लाइन है, फिर भी हम आंध्र प्रदेश से निर्भर करते हैं।
कोस्ट लाइन के साथ साथ आपके पास अंडरग्राउंड वाटर के रिसोर्सेज हैं, आपके पास बारिश अच्छी होती है, आपके पास डैम है, आपके पास लेक्स हैं, आपके पास रिवर हैं।
जी। सरकार के मनोभाव कम है, आंतरिकता कम।
हाँ, वो उतना फोकस नहीं रहा सरकार का, जिस तरह से सरकार को काम करना चाहिए था उतना नहीं रहा। बहुत सी प्रदेश सरकार है, फिशरी का कोई बजट आएगा तो आंध्रा का और तेलंगाना का तुरंत प्रोजेक्ट आएगा, Odisha का प्रोजेक्ट आने में बहुत समय लगता है और प्रोजेक्ट के इम्प्लीमेंटेशन में और ज़्यादा समय लगता है।
हम्म।
तो Odisha को, अ, फिशरी का हब होना चाहिए था, Odisha को पूरे देश को फिशरी खिलानी चाहिए, देनी चाहिए और एक्सपोर्ट करनी चाहिए। और आज स्थिति है कि हम, हम फिश सीड भी हम बंगाल से लेकर आते हैं, तो वाकई सरकार को इस पर फोकस करना चाहिए। ये सेक्टर ऐसा है कि Odisha में जो गरीब किसान है उसका अगर हम बाहर निकाल सकते हैं गरीबी से, तो AnimalHusbandry, डेयरी और फिशरी से निकाल सकते हैं। तो ये प्रदेश सरकार को ही सलाह दे सकते हैं, हम तो सलाह दे सकते हैं।
अच्छा, ये सुप्रीम कोर्ट कुछ नोटिस जारी किया था ये इंडिजिनस कैटल को लेकर सब राज्य और केंद्र सरकार को, क्यों घट रहा है इंडिजिनस इंडिजिनस कैटल?
देखिए, लगातार रेट दायर होती हैं। घटने का कारण ये था, मैंने बताया कि हमारी पिछले 40 साल तक पॉलिसी जो रही वो क्रॉस ब्रीड के फेवर में रही। हम होल्स्टीन फ्रीजन लेकर आए और हम जर्सी गाय विदेश से लेकर आए और हमने क्रॉस ब्रीडिंग शुरू कर दी और वो अनकंट्रोल्ड थी, वो कंट्रोल्ड नहीं थी। तो हमारा फोकस जो हमारी इंडिजिनस ब्रीड थी, हमारी गिर गाय को ब्राज़ील लेकर चला गया और ब्राज़ील में आज गिर गाय 40 लीटर दूध देती है और इस गुजरात से लेके गए और हम आज भी गिर में 12-14 लीटर पर मैक्सिमम पहुँचे। तो उन्होंने धीरे धीरे डेवलप की। हमारा फोकस क्रॉस ब्रेड की तरह 2014 के बाद मोदी जी के प्रधानमंत्री बनने के बाद ये फोकस आया है।
ये मिल्क प्रोडक्शन के बारे में कुछ आपके पास कुछ डाटा है?
और देखिए, हम पूरी दुनिया में नंबर वन मिल्क प्रोडक्शन में आज इंडिया, यस, पूरी दुनिया में हम नंबर वन है
हमारा मिल्क प्रोडक्शन में, लेकिन लेकिन मेरे पास एक आंकड़ा है जो यूनाइटेड नेशंस का आंकड़ा है, दुनिया का 14.5 फीसदी पशुधन भारत में है, लेकिन दूध उत्पादन में हम पिछड़े हैं।
जी।
ये in comparison to US, UK, Israel क्यों?
मैं मैं आपकी बात से सहमत हूँ, ये दोनों बातें अलग अलग हैं। ओवरऑल पूरा जो मिल्क प्रोडक्शन है वो दुनिया में हम नंबर वन पे हैं, लेकिन प्रोडक्टिविटी में हम नंबर वन नहीं है। प्रोडक्टिविटी में हम बहुत नीचे हैं।
प्रोडक्टिविटी में क्यों नहीं नंबर?
आज भी प्रोडक्टिविटी में अगर इंडिजिनस एनिमल की बात करेंगे तो हिंदुस्तान की एवरेज प्रोडक्टिविटी चार लीटर से कम है। क्रॉस ब्रेड की बात करेंगे तो आठ और नौ लीटर के बीच में है। तो इस चार लीटर को हमें बढ़ा के लेके जाना है।
हाँ, इस रिपोर्ट में कहा गया है कि जो प्रोडक्टिविटी की बात आप कर रहे हैं कि 1.9 किलोग्राम से बढ़कर हम अभी 3.9 केजी है,
अच्छा, बिल्कुल हम इतने पे पहुँचे हैं। और देखिए, इसका बढ़ने का एक ही तरीका है, ब्रीडिंग। हमारे पास आज भी क्या है कि हम आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन पर बहुत पीछे रहे। आज भी देश की ओवरऑल आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन अगर आप देखेंगे तो थर्टी फाइव परसेंट है। जो अच्छा सीमन हम अवेलेबल किसान को कराएंगे तो जब ही तो प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी। इस पर कभी किसी सरकार का फोकस नहीं रहा। आज नेशनल आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन प्रोग्राम के तहत केंद्र सरकार ने सभी किसानों के लिए फ्री कर दिया आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन, कोई चार्जेस लेने की आवश्यकता नहीं है, सारे के सारा खर्च भारत सरकार देगी। यही पॉलिसी शिफ्ट है जिससे 1.9 से हम 3.9 पे पहुंचे। और मैं विश्वास दिलाता हूं कि जब हम अगली बार बैठेंगे पाँच साल बाद उड़ीसा में आपके चैनल पर, जब आपकी छठी वो होगी वर्षगांठ, तो शायद ये फोर की जगह शायद आपको सेवन या एट तक हम ले जाने का प्रयास इसे करेंगे और धीरे धीरे हम बढ़ेंगे इसमें। लेकिन इसमें प्रदेश सरकारों का सहयोग चाहिए, चूँकि काम उन्हें करना है। हम तो पॉलिसी बना सकते हैं, संसाधन उपलब्ध करा सकते हैं, काम करना प्रदेश का काम है,
काम नहीं कर रहा है।
उस तरह से नहीं करना जितना होना चाहिए था। मैं संतुष्ट नहीं हो सकता इस काम से। यहाँ का माहौल, यहाँ का आज आप देखिए, आपके पास शायद छियालीस हज़ार के करीब गांव है उड़ीसा में, छियालीस हज़ार कुछ गांव है। आपके मात्र सात हज़ार गांव ऐसे हैं जब 200 लीटर पर डे से ज़्यादा मिल्क प्रोडक्शन है, सात हज़ार। आपके पास करीब तीस लाख लाइव स्टॉक रखते हैं लोग। आपके पास कोऑपरेटिव में रजिस्टर्ड मात्र तीन लाख है। दस प्रतिशत को हम मार्केट दे पाए हैं। नब्बे प्रतिशत किसान ऐसा है जिसको आज भी हम अगर वो दूध बेचना चाहता है तो हम उसे मार्केट अवेलेबल नहीं करवा पाए। जबकि इतनी योजनाएं रही, national dairy plan one, national dairy plan two, cooperative, ऐसे ऐसे प्रदेश हैं। गुजरात में देखिए कि हंड्रेड परसेंट, उसके साथ गुजरात से आप अमूल से एग्जांपल ले सकते हैं। आज अमूल का शायद टर्नओवर साठ हज़ार करोड़ रुपए होगा। गुजरात का हर किसान कोऑपरेटिव से जुड़ा हुआ है, कोऑपरेटिव खुद ही देता है। आज आप अगर जो आपके प्रदेश में दूध के सेलिंग प्राइस अगर आप गुजरात से कंपेयर करेंगे,
आप बताएंगे यहाँ का जो मिनिस्टर है एग्रीकल्चर और फिर AnimalHusbandry को, आप बताएंगे कि अन्य स्टेट में गुजरात का उदाहरण देंगे, जो बाजार कैसे उपलब्ध है, यहाँ नहीं है।
देखिए, गुजरात में अगर आप देखेंगे, कोई भी गांव गुजरात का ऐसा नहीं है कि जहां कोऑपरेटिव गांव के स्तर पर ना बनी हो। अगर कोई भी व्यक्ति अपना दूध बेचना चाहता है तो अमूल उसके लिए अवेलेबल है पूरा का पूरा गुजरात में। हर डिस्ट्रिक्ट में अलग कोऑपरेटिव, अमूल तो एक मॉडल है, लेकिन हर डिस्ट्रिक्ट की अपनी कोऑपरेटिव, हर गांव के स्तर पर आपको चिलिंग सेंटर मिलेंगे, हर गांव में आपको कलेक्शन सेंटर मिलेंगे और हर किसान कोऑपरेटिव का मेंबर मिलेगा। और मैं उड़ीसा में अगर देखूंगा तो मात्र दस प्रतिशत मिलेंगे, तो इस दस से बढ़ा के सोलह जाना, क्योंकि क्या है कि जब कोऑपरेटिव आएगी तो कम से कम जो उचित मूल्य है दूध का वो किसान, अभी मैं आज शायद उड़ीसा के बारे में पता कर रहा था, तो जो उड़ीसा की कोऑपरेटिव है तो एवरेज वो जो किसान को दूध का भाव दे रही है वो आज शायद छब्बीस रुपये लीटर दे रही है आज के दिन, जो मैंने मोटा सा, मैं बिल्कुल ऊपर नीचे थोड़ा हो सकता हूँ, लेकिन शायद छब्बीस लीटर है। यही अगर आप गुजरात में देखेंगे तो शायद छत्तीस रुपये लीटर होगा। आप छब्बीस रुपये लीटर लेके और चालीस रुपये लीटर कंज्यूमर को अवेलेबल करा रहे हैं तो बीस रुपये का मार्जिन बीच में हुआ। कोऑपरेटिव जो आपकी कोऑपरेटिव है, मैं उसकी बात करता हूँ, बाहर की नहीं बात कर रहा हूँ। और अगर आप गुजरात की कोऑपरेटिव की बात करेंगे तो टोटल जो सेल प्राइस है उसका 75 परसेंट तक वो किसान को पहुंचाते हैं। अगर पचास रुपये लीटर कोई दूध बेच रही है कोऑपरेटिव वहाँ की, तो उसका 75 परसेंट आप कैसे चालीस रुपये तक किसान की पॉकेट में जाता है। मात्र 25 परसेंट है जो एक्सपेंसेस है जो बीच में लिए जाते हैं, वही एक्सपेंसेस उड़ीसा में आके 45 परसेंट, फोर्टी से 45 परसेंट हो जाएंगे। तो वो किसान का हिस्सा है पंद्रह बीस परसेंट जो बीच में। जब तक किसान को उचित मूल्य नहीं मिलेगा तो वो किसान क्यों इसमें जाएगा?
जी।
उचित मूल्य मिलना किसान के सबसे बड़ी है, और ये हमारी जिम्मेदारी है, प्रदेश हो या केंद्र हो, कि हम किसान को उचित मूल्य, उसकी चाहे फसल हो या दूध हो, उसका उचित मूल्य हम दिलवाएं।
हम्म। अभी बजटरी एलोकेशन के बारे में बात करेंगे। जो फिशरी और AnimalHusbandry हम अगर देखेंगे तो पिछले साल जो बजटरी एलोकेशन था फिशरी डिपार्टमेंट में और जो AnimalHusbandry में, ये कंपेयर आप करेंगे तो 73% बढ़ोतरी हुई है फिशरी डिपार्टमेंट में, लेकिन AnimalHusbandry में सिर्फ 19%। ये क्यों?
देखिए, ये प्रोजेक्ट बेस है। कई बार हमारा बड़ा, जैसे हमारा एक नया प्रोजेक्ट आया, AnimalHusbandry को मिला, मैंने बताया एफ एम डी वैक्सीनेशन और ब्रूसेलोसिस वैक्सीनेशन बजट से अलग रखा गया, साढ़े तेरह हज़ार करोड़ रुपए सिर्फ दो बीमारियों के लिए जिनमें एनिमल प्रभावित होता है उनके लिए अलग से प्रावधान कर दिया गया। तो बहुत से ऐसे हैं कि जब भी हमें, हमने बताया पिछले साल, पिछली बार ऐसा था कि हमें बताया गया कि हमें पूरे कंट्री में मात्र पंद्रह सौ वेटनरी एम्बुलेंस देनी थी, लेकिन जैसे ही स्टेट से डिमांड बढ़ी, ये ऐसी योजना थी कि भारत सरकार एम्बुलेंस को उपलब्ध कराएगी और फिर प्रदेश और भारत सरकार मिलकर उसको चलाएंगे। सिक्सटी परसेंट बजट भारत सरकार देगी, फोर्टी परसेंट स्टेट गवर्नमेंट देगी, लेकिन जो व्हीकल देंगे वो हंड्रेड परसेंट व्हीकल और जो बाकी एसेसरीज है वो सेंट्रल गवर्नमेंट देगी। तो हमें पंद्रह सौ की जगह एकदम से हमने साढ़े चार हज़ार दी डिमांड के हिसाब से। अ, मैं तो उड़ीसा की एक बात और कहूँगा आपको, हो सकता है कुछ लोगों को ये वो लगे, मैं आठ साल से हूँ इसी मंत्रालय में करीब करीब, पहले एग्रीकल्चर में था तो भी इसमें था।
सब प्रदेशों से मंत्री आते हैं, अधिकारी आते हैं बजट के लिए, बात करने के लिए। हम मिलते हैं आपस में, चाहे वो किसी की भी सरकार हो, या वो हमारी सरकार, मेरी पार्टी की सरकार हो या किसी और पार्टी की सरकार हो। आपको शायद सुनकर अजीब लगेगा कि इन आठ सालों में मैं गुजरने उड़ीसा के कभी किसी कृषि AnimalHusbandry मिनिस्टर से मेरी मुलाकात नहीं हो पाई। मतलब आप समझ सकते हैं कि कितना फोकस होगा।
ये तो विडंबना है।
मतलब दिल्ली सभी, दिल्ली सबकी है, ये एक संघीय ढांचा है, सब प्रदेश का अधिकार है दिल्ली के ऊपर। प्रदेशों से मंत्री आते हैं, अधिकारी आते हैं, अपने हक के लिए लड़ते हैं, अपने प्रोजेक्ट के लिए हमारे पास लड़े लड़ते हैं, मुझे इतना धन और दीजिए, मुझे दो प्रोजेक्ट एक्स्ट्रा दीजिए,
अलग स्टेट की ये जो मंत्री है ये हक के लिए लड़ रहे हैं दिल्ली में, लेकिन उड़ीसा के मंत्री ये
सब लड़ते हैं। मुझे तो आज तक मेरी मुलाकात नहीं हुई। मैं तो ये शायद मेरा ही दुर्भाग्य है, मैं कहूँगा कि आज तक उड़ीसा के किसी अफसर से भी कभी मेरी मुलाकात नहीं हो पाई कि अफसर भी आते हैं पैसा लेने के लिए, मंत्री भी आते हैं, चलो मुख्यमंत्री बड़े लोग होते हैं वो पीएम से मिलते हैं, वहाँ भी डिस्कस करते हैं अपने प्रोजेक्ट्स के बारे में। लेकिन मुझे दुख ये है कि मैं कभी उड़ीसा के किसी मिनिस्टर से मेरी मुलाकात नहीं हो पाई। मुझे अच्छा लगता अगर वो भी आते उड़ीसा की जनता के हितों के लिए लड़ने के लिए, वो भी दिल्ली पहुंचते और दिल्ली से बजट की डिमांड करते। बजट की कमी नहीं। देखिए मैं एक बात बताता हूँ, मोदी जी के बाद में एक बात जरूर हुआ भारत सरकार में कि बजट की कहीं कमी नहीं है, सोच होनी चाहिए।
कमी नहीं। ये AnimalHusbandry में थ्री फाइव नाइन नाइन ये था पिछले साल, अभी four two eight eight crore हुआ है।
ये फोर टू एट एट करोड़ से भी मैं कहता हूँ कि किसी भी सरकार को जो चाहिए, बजट की मोदी जी ने कभी मोदी जी की तरफ से मने नहीं है, उनका फोकस एरिया हमें खर्च करने की क्षमता होनी चाहिए।
ये कहा जाता है कि ये और, और ज़्यादा होना चाहिए था।
मैं, मैं कहता हूँ कि हमारी क्षमता अगर बढ़ेगी तो वो हमें कितना भी पैसा दे सकते हैं। आज अगर मैं स्टेट्स के थ्रू काम करता हूँ, मैं उड़ीसा के बिना कैसे कर सकता हूँ उड़ीसा में काम? आज आप फिशरी की बात करेंगे तो जब तक उड़ीसा मुझे प्रोजेक्ट नहीं देगा तो मैं क्या करूँगा? मेरा कोई ना मेरा यहाँ पर डिमांड होगा तो बजट में कोई प्रॉब्लम नहीं है।
तो आप बोल रहे हैं कि अब अगर डिमांड होगा,
मोदी जी का फोकस एरिया, मिनिस्ट्री अलग इसलिए बनाई है, डिमांड ड्राइविंग है। जितना मैं खर्च कर सकता हूँ, जितनी मेरी कैपेसिटी है उतना मुझे मिलेगा। अगर आज उड़ीसा कहे कि हमें इतना पैसा चाहिए, उड़ीसा को खर्च करने की कैपेसिटी होनी चाहिए, जनता तक पहुंचाने की लाभ होनी चाहिए, सोच, बजट की समस्या नहीं है।
उड़ीसा जैसे और, और कौन सा स्टेट है जो अपना हक के लिए कुछ नहीं बोल रहे हैं?
नहीं देखिए और भी कहीं है, ऐसा नहीं।
पश्चिम बंग होगा
हाँ बिल्कुल आप <laughs> आपकी बात से सहमत हूँ, दुर्भाग्य से उनसे भी कभी मुलाकात नहीं। कुछ ही स्टेट ऐसे हैं, आंध्रा और तेलंगाना है, कभी हमारी सरकार नहीं है ना, पिछली बार थी ना आज है। आंध्रा और तेलंगाना के मिनिस्टर शायद साल में दो बार आएंगे, दो बार आएंगे, मिलेंगे, बात होंगी।
साल में दो बार।
महाराष्ट्र में हमारी सरकार नहीं है, महाराष्ट्र के मिनिस्टर हमसे मिलते हैं। तो ये पंजाब में हमारी सरकार नहीं है, पिछली बार कांग्रेस की सरकार थी, पंजाब के मिनिस्टर लगातार आएंगे, अपनी बात रखेंगे। तो बात ये नहीं है कि सोच की बात है कि कोई सरकार क्या सोच,
यहाँ का मिनिस्टर क्यों नहीं मिल रहा है?
शायद वो संतुष्ट हैं जो काम वो कर पा रहे हैं, मुझे ऐसा लगता है।
लेकिन फैक्ट्स फिगर तो नहीं कह रहा है।
फैक्ट्स फिगर तो हम बहुत नीचे, जो आप AnimalHusbandry और फिशरी में जो सबसे निचले पायदान पर स्टेट है, देश में, उनमें से Odisha एक है दुर्भाग्य से। मैंने बताया इतने रिसोर्सेज के बावजूद है, और Odisha में जो गरीब तबका है वो भी बहुत ज़्यादा, जो गाँव में छोटा किसान या भूमिहीन किसान, वो भी काफ़ी बड़ी तादाद है, जिनका एकमात्र साधन AnimalHusbandry या फिशरी है, वो भी बहुत तादाद है। तो सरकार को उनके भले की सोचनी चाहिए, उन पर काम करना चाहिए।
अलग सा कौन सा स्टेट में जो गोपालन या मत्स्य चाष करता है उसका इनकम, एनुअल इनकम डबल हुआ है?
देखिए, बहुत से स्टेट ऐसे जो बहुत बेहतर कर रहे हैं, ये डाटा मेरे पास नहीं है ना, हम इस तरह का डाटा कभी हमने इकट्ठा किया।
टारगेट था तो 2022
टारगेट वो एग्रीकल्चर ओवरऑल था, टार, टारगेट था, और उसमें बहुत सी बातें थी।
ओवरऑल था जी।
ऐसा नहीं कि उसमें एक यही था कि दाम दुगने हो। मोदी जी की सोच ये थी कि इनपुट कॉस्ट भी कम होनी चाहिए। बहुत से सेक्टर्स पर हमने किया, सुविधाएं बढ़नी चाहिए। जैसे मैंने कहा एम्बुलेंस अगर आएगी और किसान के घर तक जाएगी, तो किसान जब प्राइवेट डॉक्टर को बुला रहा है और आज मेरी एम्बुलेंस किसान के घर पर पहुँचेगी ट्रीटमेंट की, तो इनपुट कॉस्ट कम होगी। वही एग्रीकल्चर में था। बहुत से तरीके मोदी जी ने अपनाए। और देखिए किसान, मैं तो नहीं कह सकता कि देखिए आज़ादी के बाद किसान एक ऐसी इकाई रहा है इस देश में कि वाकई कमज़ोर रहा है। और मैं आज भी ये नहीं कहता कि किसान की सब समस्याएं हमने दूर कर दी सरकार में आने के बाद, या किसान पूरा ही खुशहाल हो गया, लेकिन किसान की बेहतरी के लिए जितने भी, जितनी और सरकारों में काम हुए उससे बहुत ज़्यादा काम मोदी जी के नेतृत्व में हुआ।
अरे लास्ट क्वेश्चन है, जो राष्ट्रीय गोकुल मिशन के बारे में अभी आपने बोला कि 2019-20 में हमारे पास क्या आंकड़ा है, 2000 करोड़ रुपया खर्च करने का टारगेट था, लेकिन खर्च हुआ सिर्फ 500 करोड़, क्यों?
नहीं, ये आंकड़ा बिल्कुल नहीं, आंकड़ा बिल्कुल ठीक नहीं है, ये आंकड़ा बिल्कुल ठीक नहीं है मेरे विचार से।
ये ये गलत है। ये विनय कटियार का ये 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 विनय कटियार जो काउ मिशन, काउ मिशन की जो आपका जो काउ मिशन होने वाला था, काउ मिशन अभी हो गया है,
हमने जो हमारा, ये आंकड़ा बिल्कुल ठीक नहीं है, मैं आप थोड़ी देर में भी आंकड़ा आपको जोड़ दे दूँगा। हमारा कभी भी बजट 90% से ऊपर ही रहा हमेशा खर्च होने में, ये आंकड़ा आपका बिल्कुल ठीक नहीं।
ये 2019-20 का आंकड़ा है।
हाँ, नहीं, 2009 आप एक साल का आंकड़े की बात कर रहे हैं। हमारे क्या होता है, राष्ट्रीय गोकुल मिशन 2015 से चला आ रहा है। कई बार हमारा बहुत ज़्यादा खर्च हुआ राष्ट्रीय गोकुल मिशन में, कई बार कम हुआ है। और जो पिछले बार का था वो इस, चूँकि हमारा जो बजट है वो स्टेट गवर्नमेंट के मांगने के ऊपर है। मैंने आज Odisha को एक प्रोजेक्ट देता हूँ तो मैं कहूँगा 2 साल प्रोजेक्ट चलेगा, तो इस साल मैं Odisha को दूंगा 200 करोड़ रुपए, 200 करोड़ मुझे अगले साल देने। अगर Odisha मुझे 200 करोड़ का यूसी नहीं देगा तो मैं अगले साल 200 करोड़ नहीं दे पाऊंगा, हो सकता है मैं उससे अगले साल इकट्ठा दे दूँ। तो हमारा जो बजट है वो प्रदेश सरकार खर्च करती है, हम स्वयं खर्च नहीं करते।
और, और एक सवाल, ये जो काउ स्लॉटर को बंद करने के लिए एक यूनिफॉर्म लॉ होना चाहिए या नहीं?
देखिए, इस पे सबके अलग-अलग मत है। देश में हर प्रदेश सरकार अपना अलग कानून इसमें लेकर आई है, और कुछ स्टेट को छोड़ दीजिए, केरल है या नॉर्थ ईस्ट के कुछ स्टेट है, पूरे देश में काउ स्लॉटरिंग पर बैन है, चूँकि गाय के प्रति हमारी आस्थाएं अलग से हैं। ये 2-3 स्टेट हैं, चूँकि ये स्टेट सब्जेक्ट है फिर वो बात आती है। और हिंदुस्तान में जो संघीय ढांचा है उसमें स्टेट में आप इंक्रोचमेंट उनके उस पर नहीं कर सकते, तो ज़्यादातर प्रदेश सरकारों ने काउ स्लॉटरिंग ऑलरेडी बैन।
लेकिन चर्चा हुआ था पार्लियामेंट में।
सबके अपने अपने व्यू हैं, अगर कोई सहमति कभी कहीं बनेगी तो निश्चित रूप से आगे बढ़ सकते हैं।